Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो में इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, क्लास 10th geography का ये जो प्यारा सा चैप्टर था Lifelines of national economy. इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है tourism as a trade. पिछले वीडियो में आपने इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में जाना समझा। इंटरनेशनल ट्रेड क्या है? तो मूवमेंट या फिर the exchange of goods between two countries. दो देशों के बीच में जब इंटरनेशनल लेवल पे चीजें बदल रही होती है तो इंटरनेशनल ट्रेड हो जाता है। ठीक है, इंटरनेशनल ट्रेड हो गया। अब इंटरनेशनल ट्रेड को जैसे अगर हम और डिटेल में समझे ना, तो क्या सर्विसेज को भी ट्रेड किया जा सकता है? जैसे tourism जो है, तो tourism एक सर्विस है ना कि लोग घूमने आ रहे हैं, लेकिन क्या उसमें पोटेंशियल है ट्रेड की? क्या उससे आप पैसा कमा सकते हो? इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जा सकता है सर्विस का? जी हाँ। फॉर एग्जाम्पल अगर इंडिया से लोग बाहर ज्यादा जा रहे हैं घूमने, ठीक है, या फिर इंडिया में लोग ज्यादा अंदर आ रहे हैं घूमने, तो उससे भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट होगा। जब लोग इंडिया में अंदर ज्यादा घूमने आएंगे तो यहीं पैसा खर्च करेंगे, ठीक है। तो यहां पे उल्टा हो गया, मतलब इंपोर्ट ऑफ टूरिस्ट, ठीक है, जितने ज्यादा टूरिस्ट आएंगे उतना हमें एडवांटेज रहेगा, हमारी इकोनॉमी को एडवांटेज रहेगा। तो tourism as a trade क्या चीज है वो हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। टॉपिक क्लियर हुआ, समझ में आया कि क्या है tourism as a trade? Fine. देखो तो चैप्टर कंप्लीट हो रहा है, इसके नोट्स आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्या करना होगा, ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना फ्री में, ठीक है। साथ ही साथ कब कौन से सेशन आने वाले इस चीज पे भी आपको अपडेट मिलती रहेगी। और, और साथ ही साथ आप Unacademy ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर आपको बहुत सारे ढेरों फीचर्स मिलेंगे, जैसे क्या होता है, स्पेशल क्लास होती है, लाइव पोल्स होते हैं, क्विज होते हैं, स्पेशल क्लासेस के अलावा बहुत सारे क्विज एग्जाम्स वगैरह होते हैं, ठीक है, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं और ओपन हाउस होता है। मतलब क्या क्या बताऊं मैं आपको, नोट्स आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सारे फीचर्स आप एक्सप्लोर कर सकते हैं यूजिंग द कोड DIGRAJ, ठीक है। तो download the app using this code and you will explore many features over there, ठीक। चलिए तो अब अगर आगे जंप करें हम इस टॉपिक पे, tourism a sector having potential to generate more employment and economic activities. Tourism पता है किस तरह से है, एक पोटेंशियल सेक्टर की तरह है। पोटेंशियल रिसोर्सेज पढ़े थे ना कि जिसमें और क्या हो सकती है, ग्रोथ हो सकती है। आप अब कनेक्ट करो जरा चीजों को, नहीं तो मैं अच्छे से पिटाई कर दूंगा आप लोगों की। कनेक्ट कैसे करना है, जैसे आपने पढ़ा था कहां पे, इकोनॉमिक्स के चैप्टर 2 में टर्म 1 एग्जाम में क्या पढ़ा था आपने, अगर आपको ध्यान है थोड़ा सा तो आपने ये देखा था चीजों को कि जैसे जैसे क्या होता है, जैसे जैसे कहीं ना कहीं आ, लोगों का इनकम बढ़ता है ना, तो they they spend more on services. अब जब पैसे आने लगते हैं इंसान के पास तो घूमना प्रेफर करता है, वो अपना घर छोड़ के बाहर निकलना प्रेफर करता है कि चलो घूम फिर के आता हूं, जरा देख के आता हूं देश दुनिया में क्या चल रहा है, ठीक है। तो वैसे ही क्या है कि tourism as a trade में आपको इस चीज को कनेक्ट करना होगा कि tourism as a trade में it is a sector having potential to generate more employment, क्योंकि लोगों के पास जब पैसा आएगा तो ज्यादा से ज्यादा लोग सर्विसेज अफोर्ड करेंगे, घूमना पसंद करेंगे, बाहर खाना पसंद करेंगे। तो इस सेक्टर में पोटेंशियल है, ठीक है, पोटेंशियल है। More than 15 million people are directly engaged in the tourism industry.
पंद्रह मिलियन, पंद्रह मिलियन मतलब कितना होता है, डेढ़ करोड़, ठीक है। तो 15 मिलियन पीपल जो है वो इस इंडस्ट्री में एंगेज्ड है। More than 15 million people are directly engaged in tourism industry. कैसे एंगेज्ड है ये भी समझो। तो tourism में कैसे लोग एंगेज्ड है पता है आपको? तो आप जैसे देखेंगे अब क्या हो रहा है कि tourism का मतलब ये नहीं होता सिर्फ वो गाइड जो है वही एंगेज्ड है, उसी को एम्प्लॉयमेंट मिलता है tourism से, कि गाइड जो है तो वो टूरिस्ट को घुमा देता है, तो वो एक एंगेज्ड है टूरिस्ट। Tourism से जैसे होटल इंडस्ट्री जो हो गया आपका पूरा का पूरा, तो पूरा का पूरा होटल चेन जो है वो tourism से जुड़ा हुआ है, क्योंकि टूरिस्ट आते हैं रुकते हैं, हॉस्पिटैलिटी मतलब, ठीक है, हॉस्पिटैलिटी वाली इंडस्ट्री हो गई। ट्रैवल्स, ट्रैवल्स की अगर बात करो तो क्या है, जो ट्रैवलर होता है खास करके वो टूरिस्ट को ही घुमाने का काम करा करता है, ठीक है, ट्रैवलर गाड़ी होती है ना जो, वो वाली। फिर उसके बाद में ये हो गया, फिर बहुत सारे क्या हो गया, बहुत सारे जैसे अगर आप देखेंगे तो, अ, इंश्योरेंस कंपनी वगैरह हो जाते हैं, जो क्या है टूरिस्ट जो विदेश से आते हैं तो उनको, उनको क्या देते हैं, इंश्योरेंस भी देते हैं, साथ साथ में उनके लिए पूरा जो बोलते हैं ना मैनेजमेंट वाला काम हो गया तो वो लोगों को मिल जाता है। तो मल्टीपल पीपल, ठीक है, people in multiple way are engaged in tourist industry, और इसीलिए कहा गया कि, अ, 15 मिलियन से ज्यादा लोग डायरेक्ट टूरिस्ट इंडस्ट्री जो है, tourism इंडस्ट्री जो है उससे जुड़े हुए हैं। क्लियर हुआ? ठीक है, तो what are the benefits of tourism as a trade, और tourism as a trade जब फ्लरिश होगा तो उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। पहला क्या है, it promotes national integration. National integration कैसे है कि मतलब कोई बाहर से आया है, वो हमारे देश में क्या कर रहा है, लोगों से मिल रहा है, हमारे कल्चर को जान रहा है, समझ रहा है, तो उसका इंडिया के टुवर्ड्स सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप होगा। तो अलग-अलग देशों को इंटीग्रेट करवाता है tourism. आप मुझे कब तक नहीं जानोगे जब तक आप मुझसे मिलोगे नहीं, मैं आपको कब तक नहीं जानूँगा जब तक आप, जब तक मैं आपसे मिलूँगा नहीं। हम जब आपस में मिलेंगे तब क्या होगा, हमारे बीच में एक इंटीग्रेशन डेवलप होगा, तब हम दूसरे को एक, हम एक दूसरे को समझ पाएँगे बेहतरीन तरीके से। ठीक है, वही चीज यहाँ पे भी कि tourism से क्या होता है कि अमेरिका कैसा है, इंडिया कैसा है, वो कब पता चलेगा जब आप जाके देखोगे। ठीक है, कुछ दिन तो बिताओ गुजरात में, इस टाइप से क्यों बोलते ताकि आप गुजरात को समझ पाओ। समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है, वो पॉइंट रहता है यहाँ पे। It provide support to local handicraft and cultural, cultural pursuits. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि लोकल हैंडीक्राफ्ट जो है, तो हमारे लिए ऐसा हो सकता है हाँ ठीक है मिट्टी का गुड़िया बना दिया, बना दिया, क्या है नया उसमें, लेकिन कोई बाहर से आया है जहाँ पे उसने उसके कल्चर में कभी ये नहीं देखा कि मिट्टी से इस तरह से टेराकोटा या फिर क्ले पॉट्स वगैरह बनाया जा सकते हैं, टॉयज बनाया जा सकते हैं, तो उसके लिए क्या रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। लोकल हैंडीक्राफ्ट जो है तो उन लोगों को, टूरिस्ट वगैरह को बेच के वो अपनी रोजी रोटी चला लेते हैं। ठीक है, वो हमारे कल्चर को समझते हैं, हम उनके कल्चर को समझते हैं। तो these are the advantages of tourism. Tourism as a trade के एडवांटेज है ये। ठीक, फिर क्या है, it helps in development of international understanding about our culture and heritage. ठीक है, तो हमारा कल्चर और हमारा हेरिटेज मतलब वही है ना कि हम किसी को पेपर में लिख के देंगे ना समझ नहीं आएगा, लेकिन जब वो हमारे पास आएगा, हमारे देश को देखेगा, हमारे गाँव को देखेगा, हमारी संस्कृति को देखेगा, तब उसे समझ में आएगा। ठीक है, जो लोगों का मिसकंसेप्शन है क्या कि इंडिया में लोग बैकवर्ड है, प्रिमिटिव, उनका कल्चर जो है बहुत स्टीरियोटिपिकल है, वो शायद उसके यहाँ आने के बाद उसको चीजें कुछ और तरीके से नजर आए। ठीक है, तो इट्स ऑल अबाउट, कह सकते हैं it's all about explaining about our self. ठीक है, with the help of tourism, tourism as a trade. Tourism सिर्फ ट्रेड नहीं है, वो क्या है, इंटीग्रेशन, लोकल हैंडीक्राफ्ट्स को सपोर्ट देना, कल्चरल परस्यूट्स और उसी के साथ साथ इंटरनेशनल इमेज को सुधारना और बिगाड़ना दोनों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। क्यों नहीं जाते लोग अफगानिस्तान में Tourism के लिए? उन्हें पता है कि वहां जो टूरिस्ट जाते हैं वापस ही नहीं जाते, पकड़ लिया जाता है उन्हें। तो इस तरह से क्या है कि आपकी एक इंडस्ट्री, हमारी, हम खुद टूरिस्ट की तरह जाएंगे तो हमारी इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, कोई हमारे यहां टूरिस्ट की तरह आएगा तो उसे, उससे इंडिया समझ में आएगा, ठीक है। तो these are the benefits of tourism as a trade. Clear हुआ? तो अब जैसे आप इंडिया में देखते हो तो इंडिया में फॉरेन टूरिस्ट जो है हर साल इंडिया में विजिट करते हैं with multiple objectives. Heritage tourism हो गया, किले देखने आ रहे हैं राजस्थान के, ठीक है, राजस्थान के किले देखने आ रहे हैं। इको Tourism हो गया, तो अब जैसे क्या बैक वाटर्स ऑफ केरला है तो वहां पे आराम से सुकून में दिन गुजारने के लिए आ रहे हैं, इको Tourism हो गया। एडवेंचर Tourism हो गया, हिमालयाज पे चढ़ने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। कल्चरल Tourism, यहाँ के कल्चर को समझने के लिए आ रहे हैं, अलग अलग डांस फॉर्म्स को समझने के लिए आ रहे हैं टूरिस्ट, ठीक है। मेडिकल Tourism होता है तो इंडिया में जैसे इलाज जो है आयुर्वेदा हो गया, यूनानी हो गया, तो यूनानी तो नहीं लेकिन आयुर्वेद, आयुर्वेदा जैसे हो गया, तो उसके लिए क्या है मेडिकल Tourism के पर्सपेक्टिव से लोग आते हैं। बिजनेस Tourism भी होता है कि चलो कोई बिजनेस डील करने के लिए कोई मल्टीनेशनल कंपनी का इंसान यहाँ आया तो घूम फिर के भी चले गया, ठीक है। So these are some of the, uh, कह सकते हैं areas, these are some of the reasons why tourist visit in India, ठीक है। तो heritage tourism, eco tourism, adventure tourism, cultural tourism, medical tourism, business tourism, ये सारी चीजें रहती है। क्लियर हुआ? तो अब इसी के साथ हमारा चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, ठीक है। एक चीज और बता देता हूं मैं, फिर एक बार चैप्टर कंप्लीट करूंगा आप लेके, कि Tourism as a trade को प्रमोट करने के लिए बहुत फोकस किया जा रहा है इस पे। अलग अलग क्या जैसे सकते हैं आप, गवर्नमेंट भी क्या करती है, गवर्नमेंट भी जो होता है गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड क्या होते हैं टूरिस्ट प्लेसेस होते हैं, गवर्नमेंट मेंटेन करती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको पोटेंशियल दिख रहा है जिससे आप क्या कर सकते हो, इकोनॉमी को बेनिफिट्स पहुंचा सकते हो। अब हुआ चैप्टर कंप्लीट, नाचो, ठीक है। तो चैप्टर हमारे यहाँ पे कंप्लीट हुआ, मुझे पता है आप मुस्कुरा रहे हो, ठीक है। इसी नोट पे हमारा Term 2 के लिए जो Geography वाला पार्ट था वो भी कंप्लीट हुआ। आपका मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज का मैप वर्क कंप्लीट हो चुका है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, मैप वर्क भी करवा दिया है, lifelines of national economy complete हो गया चैप्टर यहाँ पे। मैप वर्क का मैंने एक झलक आपको दे दिया था, लेकिन साथ में मिलकर लाइव प्लॉट और कर लेंगे मैप वर्क कब करेंगे तो वो आपको सेशन के बारे में अपडेट कर दिया जाएगा। आई होप यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई है, ठीक है। तो अभी साइन ऑफ करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। तो till then stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.